हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? माइसेल्फ तुषार एंड आज इस वीडियो में बात करेंगे आपके फीमर बोन के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पे क्या लिखा है, the femur bone is the strongest and the longest bone in the body, ठीक है, सबको पता है। Occupying the space of the lower limb between the hip and the knee joint. आपके हिप और नी जॉइंट के बीच में ये बोन प्रेजेंट है बड़ी सी। इट हैज़ टू एंड्स, इसके दो एंड होते हैं, अपर एंड लोअर, एंड बीच में इनकी बॉडी होती है या शाफ्ट बोल सकते हैं इसे। तो ये आपका अपर एंड, बीच वाला है शाफ्ट या body, and this is the आपका लोअर एंड। क्लियर? तो इतना तो आपको पता चल गया। अब इसका हम साइड डिटर्मिनेशन कैसे करेंगे कि इसका ऊपर वाला पार्ट कौन सा है, लोअर नीचे वाला पार्ट कौन सा है, ये राइट बोन है, ये लेफ्ट बोन है, कैसे पता चलेगा हमें? तो यहाँ पे क्या लिखा है, the upper end bears a rounded head, ठीक है, जैसे आपको दिख रहा है ब्लू कलर में, this is the head of the femur, whereas the lower end is widely expanded to form two large condyles. इसके लोअर एंड में आपको क्या मिलेंगे, दो कॉन्डाइल्स मिलेंगे। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि हाँ बोन आपकी ऊपर वाली साइड है या नीचे वाली साइड है, ठीक है, ये तो पता चल गया आपको। सेकंड क्या बोल रहा है, the head is directed medially. जो उसका हेड है वो कैसा है, मीडियली है, ठीक है, ये बाहर की तरफ लेटरल होता है and this is medially, body की तरफ, तो उसकी बॉडी की तरफ इसका हेड होगा। तो इतना ये पता चल गया आपको। उसके बाद एक और पॉइंट है, the cylindrical shaft is convex forward, ठीक है, ये कैसी है, थोड़ी कॉन्वेक्स फॉरवर्ड की तरफ होती है। क्लियर? तो ये तो हो गया इसके साइड डिटर्मिनेशन। बात करें इसकी एनाटॉमिकल पोजीशन के बारे में, तो यहाँ पे क्या लिखा है, the head is directed medially upward and direct and slightly forward. ठीक है, क्या बोल रहा है, जो आपका हेड है ये आपका, ये कैसा है, एक तो मीडियली है, जैसे हमने ऊपर पढ़ा कि ये अगर ये स्ट्रेट बोन है तो थोड़ा मीडियली प्रेजेंट है, ठीक है, ठीक है, थोड़ा अंदर की तरफ प्रेजेंट है एंड साथ ही साथ थोड़ा फॉरवर्ड है, तो अंदर एंड फॉरवर्ड थोड़ा मतलब आगे की तरफ, जैसे ये है तो आगे की तरफ थोड़ा ऐसे की तरफ, ठीक है, ऐसे प्रेजेंट है ये बोन, इसका जो हेड है। क्लियर? उसके बाद क्या लिखा है, the shaft is directed obliquely downwards and medially so that the lower surfaces of the two condyles of the femur lie in the same horizontal plane. ठीक है, इसके बाद क्या होता है कि अगर देखो ये अगर थोड़ा अंदर की तरफ है ऐसे, तो ये बोन कैसी है, ये एकदम सीधी नहीं होती, आपकी जो बॉडी है उसमें सीधी नहीं होती बोन, थोड़ी ऐसे ओब्लिकली होती है, ठीक है, ऐसे ओब्लिकली होती है ताकि उसके जो दो कॉन्डाइल्स हैं नीचे के दोनों साइड के, लेफ्ट एंड राइट के, वो कैसे होंगे, एक ही हॉरिजॉन्टल प्लेन में आ जाए। क्लियर? तो मतलब क्या बोल रहा है कि आपकी जो बोन है, जैसे आपको दिखाऊं, जैसे आपकी सीधी बोन है और इसका ये हेड ऐसा है अंदर की तरफ है, ठीक है, तो ये सीधी बोन कैसी होगी आपकी, थोड़ी मीडियली प्रेजेंट होगी, ठीक, मतलब ओब्लिकली, थोड़ी ऐसे ओब्लिकली प्रेजेंट होगी ऐसे, ठीक है। अभी मेरे पास बोन नहीं है, जैसे मेरे पास बोन अवेलेबल हो जाएगी तो वापस पढ़ा लूँगा उससे, पर अभी हम थियोरेटिकल देखेंगे। पर इसकी जो आगे वाली वीडियोज आएंगी उसमें हम क्या करेंगे, क्ले मॉडल आपको उससे बताऊंगा, तो उससे भी आपको काफ़ी ईजिली समझ आ जाएगा। अगर आपके पास बोन नहीं भी होगी आप खुद भी बना सकते हैं क्ले मॉडल से, जैसे मैंने बनाया है, मैं दिखाऊंगा जैसे, तो उससे क्या है और आपको ईजी याद करने में आसानी हो जाएगी। क्लियर? तो ये तो हो गया इसके साइड डिटर्मिनेशन और इसकी एनाटॉमिकल पोजीशन हमने देख ली कैसा होता है। इसके बाद क्या इसके फीचर्स हम क्या क्या देखेंगे इसके फीचर्स में। फीचर्स में हम देखो अपर एंड है, तो जो आपका अपर एंड है दिस वाला पार्ट, ये कौन सा है आपका राइट फीमर का एंटीरियर एस्पेक्ट है। जैसे यहाँ पे हम लिखा भी है कि ये राइट फीमर है एक तो, एंड राइट फीमर हमें कैसे पता चला, क्योंकि ये एक तो अंदर की तरफ है इसका, देखो मीडियली प्रेजेंट है ना, अंदर की तरफ प्रेजेंट है।
एंड साथ ही साथ आपका क्या लिखा है, इसका ये एंटीरियर एस्पेक्ट है। जबकि अगर ये वाला साइड देखें, this is the right femur posterior aspect, ये पीछे वाला सरफेस है, मतलब पीछे के साइड से अगर आप देखेंगे तो बोन कुछ इस वे में दिखाई देगी और ये इसका एंटीरियर व्यू है। क्लियर? तो क्या बोल रहा है आपको अपर एंड में क्या क्या मिलेगा? आपके अपर एंड में हम क्या क्या पढ़ेंगे, आपका हेड पढ़ेंगे, तो हेड पढ़ेंगे। उसके बाद आपका नेक वाला रीजन है, तो ये वाला रीजन नेक है इसका। उसके बाद है ग्रेटर ट्रोकेंटर, ये वाला ग्रेटर ट्रोकेंटर एंड आपका लेसर ट्रोकेंटर। पोस्टीरियर व्यू में ज़्यादा बेटर दिखेगा आपका ग्रेटर एंड लेसर ट्रोकेंटर। तो ये आपका है greater trochanter and this is the lesser trochanter, ठीक है। और इसके बाद एक और है इंटर ट्रोकेंटरिक क्रेस्ट, आपको जो दिख रही है लेसर ट्रोकेंटर और आपकी जो ग्रेटर ट्रोकेंटर है इसके बीच में जो ये दिख रहा है ये, ठीक है, this is the intertrochanteric crest. और उसी क्रेस्ट के ऊपर एक आपको एक दिखेगा क्वाड्रेट ट्यूबरिकल, ठीक है, ये भी पढ़ेंगे। उसके बाद आते हैं आपका शाफ्ट में। तो शाफ्ट में हम क्या देखेंगे, डिफरेंट बॉर्डर्स एंड सर्फेसेस देखेंगे, ठीक है। एंड जब हम लोअर एंड पढ़ेंगे बाद में तो उसमें हम क्या क्या देखेंगे, आपका lateral and medial epicondyle and lateral and medial condyles, clear. And last में आपका जो इंटर कॉन्डाइलर फोसा है, जो आपका ये है, this is the intercondylar fossa, ठीक है। तो एंड ये कुछ मार्किंग्स हैं, बोन मार्किंग्स, जैसे आप देख सकते हैं इसमें, ठीक है, बोन की मार्किंग्स हैं, जिसमें आपको हेड दिख रहा है, this is the neck, this is the greater trochanter, ये लेसर ट्रोकेंटर अगर आप पोस्टीरियर एस्पेक्ट में देखें ये वाला पार्ट। उसके बाद आपका आता है ये आपका intertrochanteric line, this is the anterior surface, ठीक है, हम डिटेल में पढ़ेंगे बाद में, ठीक है, अभी तो मैं आपको एक जनरल ओवरव्यू दे रहा हूँ। उसके बाद जैसे नीचे आते हैं तो this is the lateral epicondyle, ठीक है, this is the medial epicondyle, उसके बाद ये आपका medial condyles and this is lateral condyle and this is the articular surface for patella, आपकी जो नी कैप होती है, ठीक है। उसके बाद हम जब ये देखेंगे आपका पोस्टीरियर एस्पेक्ट, जिसमें क्या देख पा रहे हैं आपका हेड रीजन, नेक रीजन, आपका lesser trochanter, greater trochanter, this is the tip of the greater trochanter. उसके बाद हम देख पा रहे हैं this is the quadrate tubercle and ये पूरा क्या है आपका, आ, आपका इंटर ट्रोकेंटेरिक क्रेस्ट है। This is एक ट्यूबरोसिटी मिलेगी जिसको हम क्या बोलते हैं ग्लूटियल ट्यूबरोसिटी, सब कुछ डिटेल में आगे पढ़ेंगे। This is the spiral line, okay, then these are the lips of, ठीक है, two lips of the linea aspera which is actually the posterior border, ठीक है। उसके बाद आता है आपके this, this is the medial supracondylar line and this is the lateral supracondylar line, this is the popliteal surface. आपकी यहाँ सबको याद होगा जब हमने आर्टरीज पढ़ी थी तब यहाँ पे कौन सी आर्टरी देखी थी, आपकी पॉप्लिटियल आर्टरी देखी थी ना। And this is the intercondylar ridge, ठीक है, एंड ये आपके दो कॉन्डाइल्स हैं। तो स्टार्ट करते हैं, सबसे ऊपर क्या लिखा है, the upper end of the femur includes the head, the neck, the greater trochanter, the lesser trochanter, the intertrochanteric line and the intertrochanteric crest. मतलब ये सब चीज़ें अभी हमें देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपने हेड से। सो, ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है, this is the diagram of the right femur and इसका ये एंटीरियर एस्पेक्ट है, जबकि ये वाला है दिस इज द आपका राइट फीमर का पोस्टीरियर एस्पेक्ट, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे आपके हेड के बारे में। तो हेड के बारे में जैसे यहाँ पे लिखा भी है, कि the head forms more than half sphere and is directed medially upward and slightly forward ठीक है? ये ब्लू कलर में आपको दिख रहा है this is the head portion तो ये कैसा है? एक तो थोड़ा एक स्पीयर से थोड़ा ज़्यादा है मतलब हाफ़ स्पीयर से थोड़ा ज़्यादा है and it is directed medially मतलब अंदर की तरफ़ मीडियली की तरफ़ है अपवर्ड थोड़ा ऊपर की तरफ़ है एंड फॉरवर्ड थोड़ा आगे की तरफ़ है, ठीक है? कुछ इस वे में। जैसे हमने ये मॉडल बनाया सो इसका ये एंटीरियर एस्पेक्ट है तो इसमें भी आप देख पा रहे हैं कुछ इस वे में है ये, ठीक है? जिसमें आपका जो हेड है this is the head तो हेड आपका कैसा है? एक तो मीडियल ही है, ऐसे लेटरल नहीं है, ठीक है? मीडियली प्रेजेंट है। उसके बाद क्या है आपका it is directed medially upward है, थोड़ा ऊपर की तरफ़ है एंड फॉरवर्ड है, थोड़ा आगे की तरफ़ है, ऐसे में, ठीक है? उसके बाद क्या लिखा है कि it articulates with the acetabulum to form the hip joint ठीक है? आपकी बॉल एंड सॉकेट जॉइंट बनाता है हिप बोन आपकी जो हिप बोन है हिप बोन का जो एसिटेबुलम है, ठीक है? जो हमने कुछ टाइम पहले भी पढ़ा था वीडियोस में तो वहाँ पे जाके ये आर्टिकुलेट करता है इसका हेड ठीक है? A roughed pit is situated just below and behind the center of the head. This pit is called as the fovea, ठीक है? तो ये है कुछ फोविया का पॉइंट यहाँ पे, ठीक है? कैसा है? एक रफ्ड पिट है एंड यहाँ पे आपकी लिगामेंट आपकी इंसर्ट होती है। क्लियर बाकी जितना भी ये पार्ट है, ये क्या है? सारा आर्टिकुलेट आर्टिकुलर सरफेस है, जो कि आपका आर्टिकुलेशन में हेल्प करेगा। क्लियर तो ये तो हो गया आपका head of the femur next हम बात करेंगे आपकी जो नेक पोर्शन है this is the neck of the femur तो नेक में क्या लिखा है? ठीक है तो नेक को अब ये इसका मॉडल का अच्छे से पढ़ेंगे इससे, ठीक है? तो क्या लिखा है? It connects the head with the shaft and is about 3.7 centimetres long तो ये आपका हेड है एंड ये आपका शाफ्ट है, ठीक है? तो इसके बीच का कनेक्शन है ये, और ये कितना है? 3.7 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। The neck has two borders and two surfaces तो इसके पास दो बॉर्डर्स होते हैं, ठीक है? पेंसिल यस तो ये अपर बॉर्डर है this is the upper border and this is the lower border वैसे ही ये एंटीरियर सरफेस है एंड इसके जो पीछे होगा वो पोस्टीरियर सरफेस है। तो हमने यहाँ पे वही लिखा है has two borders and two surfaces two borders में आपके पास कौन कौन से हैं? अपर बॉर्डर ठीक है which is concave ठीक है, ये कॉनकेव हो थोड़ा हॉरिजॉन्टल है, ठीक है as compare to this this is horizontal and it meets the greater trochanter and ये क्या है आपका? This is the greater trochanter जबकि आपका जो लोअर बॉर्डर है, क्या है? It is straight ठीक है straight and oblique and it meets the lesser trochanter lesser trochanter हमें कहाँ से बेटर दिखेगा? जब हम इसका पोस्टीरियर साइड देखेंगे, ठीक है? ये इसका पोस्टीरियर साइड है तो ये आपको जो, ये तो ग्रेटर ट्रोकेंटर तो यहाँ तक पूरा दिखाई दे रहा है ना आपको तो this is the greater trochanter and this is ठीक है, ये जो पार्ट है this is the lesser trochanter तो आपका जो ये वाला है that is the lower border है, ये आपके कहाँ पे आता है? आपके लेसर ट्रोकेंटर में आ जाके मीट करता है क्लियर एंड इसमें दो सर्फेसेस हैं, एक तो एंटीरियर सरफेस एंटीरियर मतलब ये वाला सरफेस ठीक है, ये वाला एंटीरियर सरफेस है तो एंटीरियर सरफेस में क्या लिखा है? ठीक है, क्या लिखा है? It is flat and it meets the shaft at the intertrochanteric line it is entirely intercapsular ठीक है, तो क्या बोल रहा है? जो आपका ये है this is the anterior surface okay and it meets the shaft ये आपका शाफ्ट है। मीट करने से पहले कहाँ पे कहाँ पे मीट कर रहा है? This this part and ये कौन सा है आपका? This is the intertrochanteric line क्या है? इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन है, ठीक है? एंड ये क्या है? Entirely it is inter capsular मतलब यहाँ पे आपके कैप्सूल्स मतलब जो आपकी लिगामेंट्स होती हैं दोनों के बीच में, आपके हिप बोन और आपकी फीमर के बीच में यहाँ पे एक काफ़ी सारी कैप्सूल्स होती हैं, हमने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, आप जरूर से चेकआउट कर सकते हैं उसे। तो ये सब नेक उसी के अंडर होता है, क्लियर। एंड जो पोस्टीरियर सरफेस है, अगर हम पीछे जाएँ पोस्टीरियर सरफेस में, तो this is क्या लिखा है, it is convex, ये कॉन्वेक्स होता है। And and from above to downwards, मतलब ऊपर से लेकर नीचे थोड़ा कॉन्वेक्स बाहर की तरफ होता है, एंड अंदर की तरफ कैसा होता है, एंड साइड टू साइड कैसा होता है, कॉनकेव होता है। ये देखो साइड टू साइड कैसे कॉनकेव है। It meets the shaft, it meets the shaft at the intertrochanteric crest. And ये क्या है आपका, थोड़ा ऐसे में देखें अगर, ठीक है, तो ये क्या है आपका, this is the intertrochanteric crest. तो मतलब पोस्टीरियर सरफेस में आपको मीटिंग पॉइंट क्या है आपका, इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट, और आपका जो एंटीरियर सरफेस है इसका मीटिंग पॉइंट क्या है, this is the intertrochanteric line, ठीक है। तो याद रखना कि आपकी जो एंटीरियर सरफेस है वहाँ पे आपको इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन मिलेगी, जबकि आपका जो पोस्टीरियर सरफेस है यहाँ पे आपको इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट मिलेगा। क्लियर हो गई बात। उसके बाद कुछ इसके जनरल फीचर्स लिखे हैं नेक के, क्या लिखा है, the neck shaft angle is about 125 degrees in adult, ठीक है, it is less in females, ठीक है। आपके जो नेक है ये आपका नेक है and this is the shaft, तो इसकी जो बीच का एंगल है, ठीक है, इसका जैसे ये एंड ये, ठीक है, तो इसके बीच का जो ये एंगल है this one, ये कितना है आपका 125 डिग्रीज है इन अडल्ट, एंड ये फीमेल्स में कम होता है। Trochanter shaft angle is about 8 degrees in adult, ठीक है, आपका जो ट्रोकेंटर है और आपका जो शाफ्ट है इसके बीच में कितना है डिफरेंस, 8 डिग्री डिफरेंस है। फिर the angle of femoral torsion is about 15 degree, also called as the angle of anteversion. It is formed between the transverse axis of the upper and the lower end of the femur. मतलब क्या बोल रहा है, आपका जो अपर एंड है, अब ये अपर एंड है और जो नीचे लोअर एंड होगा जिसमें आपके दोनों कॉन्डाइल्स होते हैं, उन दोनों के बीच में जो एंगल का टॉर्शन होता है, मतलब थोड़ा एक डिफरेंस होता है एंगल का, उसको हम क्या बोलते हैं, आपका फीमोरल टॉर्शन बोलते हैं, मतलब एंगल ऑफ फीमोरल टॉर्शन बोलते हैं। क्लियर। तो उसी के बारे में यहाँ पे लिख रखा है। अब कितना होता है आपका 15 डिग्री, तो यह ये डिग्री इंपॉर्टेंट होता है 125 डिग्री, ठीक है, नेक और शाफ्ट के बीच में, ट्रोकेंटर और शाफ्ट के बीच में 8 degrees, and angle of femoral torsion it is very important, it is about 15 degrees. Clear. तो ये आपका हो गया आपका हेड एंड नेक। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपके लेसर ट्रोकेंटर के बारे में। सो अगेन, ठीक है, lesser trochanter, this one, this is the lesser trochanter. तो लेसर ट्रोकेंटर के बारे में क्या लिखा है, that it is a conical eminence directed medially and backward from the junction of the posterior part of the neck with the shaft. ठीक है, इसमें देखेंगे तो हम पीछे आएंगे, पोस्टीरियर सरफेस में आएंगे तो बेटर आपको विजिबिलिटी होगी। This is, ठीक है, इसको थोड़ा सा कर लेते हैं, यस। तो ये आपका क्या है, लेसर ट्रोकेंटर, ये तो आपका ग्रेटर ट्रोकेंटर है, this is a lesser trochanter, and क्या है, कैसे कोनिकल एमिनेंस है which is directed medially and backward, ठीक है, from the junction of the posterior inferior part of the neck of the shaft. Clear. उसके बाद इसमें दो चीज़ें होती हैं, एक तो होता है इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन जो हमने कहाँ बोला था आपके एंटीरियर सरफेस में होता है, और आपके जो पोस्टीरियर सरफेस में क्या है आपका इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट है। तो एक बार पढ़ लेते हैं इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन के बारे में, तो उसको हम ऐसे ट्विस्ट करते हैं।
तो ये आपका एंटीरियर सरफेस आ जाता है। And this one, this is the intertrochanteric line. ये देखो डायग्राम में भी आपको दिख रहा है, ये है आपका इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन, ठीक है। तो उसके बारे में क्या लिखा है कि it marks the junction of the anterior surface of the neck, anterior surface of the neck with the shaft of the femur, with the shaft of the femur, ठीक है। It is a prominent roughened ridge which begins above at the anterior superior angle of the greater trochanter, ठीक है। तो आपको जो ये है, this is the intertrochanteric line है, कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, आपके anterior superior angle of the trochanter से स्टार्ट होता है एंड फिर नीचे की तरफ आता है, ठीक है, एज ए ट्यूबरिकल, ठीक है। And it is continuous below with the spiral line in front of the lesser trochanter. उसके बाद कैसे जाता है, ये पूरा ऐसा आता है, ऐसा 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 आता है एंड आपका जो लेसर ट्यूबरिकल है, ठीक है, आपका जो, अ, लेसर ट्रोकेंटर है सॉरी, उसके नीचे जस्ट एक आपको दिख रही होगी दिस वन, ये लाइन, ये वाली, इसको क्या बोलते हैं, this is the spiral line. तो इसको मैं थोड़ा और प्रोमिनेंट कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब आपको थोड़ा और अच्छे से पता चल रहा होगा, ठीक है। तो ये वाला है, दिस इज़ द आपका स्पायरल लाइन, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ से स्टार्ट होता है एंड ऐसे इधर को आता है पूरा एंड यहाँ पे एंड होता है। जबकि हम बात करें आपकी इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट के बारे में, जो कि ये है, तो इसमें क्या लिखा है, it marks the junction of the posterior surface of the neck, आपके नेक का पोस्टीरियर सरफेस है, ठीक है, with the shaft of the femur, with the shaft of the femur, ठीक है। It is smooth rounded ridge, ठीक है, स्मूथ राउंडेड रिज होता है, which begins above at the posterior superior angle of the greater trochanter, ठीक है, posterior superior angle of the, uh, greater trochanter से स्टार्ट होता है एंड फिर नीचे आता है and ends at the lesser trochanter, and देखो यहाँ से नीचे आता है एंड एंड कहाँ पे होता है, आपके लेसर ट्रोकेंटर के वहाँ पे एंड हो जाता है, ठीक है, कुछ इस वे में। तो ये दोनों चीज़ें हमने देख ली कि इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन आपके एंटीरियर सरफेस में प्रेजेंट है एंड आपका जो इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट है ये आपके पोस्टीरियर सरफेस पे है, क्लियर। तो ये तो हो गया आपका लेसर ट्रोकेंटर। एंड जो फाइनल इसका है बचा हुआ, that is the greater trochanter, ठीक है, आपका जो ग्रेटर ट्रोकेंटर है इतना बड़ा सा ये वाला पार्ट, तो इसके बारे में क्या पढ़ते हैं कि it is a large quadrangular prominence, ठीक है, अ, मतलब क्वाड्रेंगुलर शेप का है ये, लोकेटेड एट द आपका upper part of the junction of the neck with the shaft, ठीक है, अपर पार्ट आपके पता है अपर एंड में प्रेजेंट है ये, कहाँ पे, जंक्शन किसके, नेक और शाफ्ट के बीच में प्रेजेंट है। The upper border of the trochanter lies at the level of the centre of the head, मतलब क्या बोल रहा है, अभी जो ट्रोकेंटर है आपका, तो ये उसका अपर, अपर, ए, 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 मतलब बॉर्डर है ये, ये जो, ठीक है, this is the upper border. And ये क्या बोला इसने, कहाँ पे है, किस लेवल पे है ये, सेंटर ऑफ द हेड, तो ये आपका हेड है, तो अगर कुछ इस वे में देखेंगे तो ये अगर मैं इसको ऐसे रखूँ, इस वे में रखूँ, तो ये इसका जो अपर बॉर्डर है वो कहाँ पे, सेंटर ऑफ द हेड के पास है। इस, इसका मतलब ये है, हाँ, इस, इस वे में आपको बेटर समझ आएगा, ये देखो, मतलब इस दोनों का लेवल क्या है वो बता रखा है, क्लियर होगी बात। उसके बाद क्या लिखा है, the greater trochanter has an upper border with an apex, जैसे हमने दिखाया, this is the upper border with an apex and three surfaces, इसमें तीन सरफेसेस होते हैं, कौन कौन से होते हैं, एंटीरियर, मीडियल और लेटरल, इसमें भी दिखा लेते हैं। तो दिस इज, ये क्योंकि ये तो पोस्टीरियर सरफेस है, तो अगर इसको मैं एंटीरियर सरफेस दिखाऊं, so this is the anterior surface of the greater trochanter, this is the medial surface, ये अंदर वाला पार्ट, ठीक है, ये अंदर वाला पार्ट क्या है, मीडियल सरफेस, एंड ये बाहर वाला पार्ट क्या है इसका, लेटरल सरफेस है, ठीक है। तो ये तीन सरफेसेस हो गए।
The apex is the inturned posterior part of the posterior border, ठीक है। क्या बोल रहा है, आपका जो एपेक्स है ये कैसे बना है, it is actually the part of the posterior border. देखो ये क्योंकि आपका एंटीरियर सरफेस है, लेकिन हमने पोस्टीरियर सरफेस नहीं, पोस्टीरियर सरफेस नहीं बोला, क्यों? क्योंकि पोस्टीरियर बॉर्डर होता है। तो क्या बोल रहा है कि जो पोस्टीरियर बॉर्डर है वो ही जाके टर्न होकर एपेक्स बन जाता है, ठीक है, ऐसा लिखा है इसमें। उसके बाद क्या लिखा है, the anterior surface is roughed in its lateral part, ठीक है, आपका जो एंटीरियर सरफेस है यहाँ पे थोड़ा रफनेस होगी, ठीक है। The medial surface represents, the medial surface presents a rough impression, ठीक है, अबव, ठीक है, आपके यहाँ पे भी रफ इंप्रेशन होगा आपके इसमें मीडियल सरफेस में, and a deep trochanteric fossa, ठीक है, एंड यहाँ पे आपके एक डीप जो यहाँ पे देखो ये आपको एक फोसा भी दिख रहा होगा यहाँ पे, थोड़ा हल्का सा एक गड्ढा टाइप का है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, आपका डीप ट्रोकेंटेरिक फोसा होता है, किसके, मीडियल सरफेस में, clear. And the lateral surface, मतलब जो लेटरल सरफेस है क्या लिखा है, it is crossed by an oblique ridge directed backwards and forward, मतलब इसी रिज के बारे में वो बात कर रहा है ऐसे में। तो सबसे पहले क्या लिखा है, the shaft is more or less cylindrical, ठीक है, कैसा है, मतलब पूरा प्रॉपर सिलेंड्रिकल भी नहीं है, पर हाँ उस शेप जैसा है लगभग, ठीक है। It is narrowest in the middle, ठीक है, आपके जो मिडिल पार्ट है उसका वो काफ़ी नैरो है एज़ कंपेयर टू द मतलब अपर एंड लोअर पार्ट, मतलब क्योंकि इसमें क्या लिखा है, it is more expanded inferiorly than the superiorly, मतलब जो नीचे वाला पार्ट है इसका ज़्यादा एक्सपैंडेड है as compare to the upper part, ठीक है। It is convex forward and is directed obliquely downwards and medially, clear. तो ये कुछ ऐसा लिखा है, ठीक है। तो हमने भी आज भी पहले जैसे क्ले मॉडल बना रखा है, जैसे हमने पिछली बार भी बनाया था, आपका जो ये बनाया था that is the upper end of the femur, तो हमने कुछ इस वे में बनाया था ना, तो आज इसका हम जो लोअर पार्ट है, मतलब जो शाफ्ट वाला पार्ट है वो हमने बनाया है इससे, तो इससे आपको थोड़ा ईजी होगा समझने में, ठीक है। अगेन जब हमारे पास बोन आ जाएगी तो उससे भी पढ़ा लूँगा, पर अभी फ़िलहाल के लिए इससे हम लोग कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा है, in the middle one third, ठीक है। अब, अब क्या करना है, आपका जो शाफ्ट है इस शाफ्ट को हमने थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया, एक हो गया आपका अपर वन थर्ड, एक हो गया middle one third and lower one third, ठीक है। इस शाफ्ट को हमने थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। सबसे पहले हम बात करेंगे आपकी मिडिल वन थर्ड की, मतलब इन दोनों के बीच में जो ये है ये इसकी बात करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है, in the middle one third the shaft has three borders, ठीक है। इसमें थ्री बॉर्डर्स हैं, कौन कौन से, मीडियल, लेटरल एंड पोस्टीरियर, ठीक है, and three surfaces that is anterior, medial and lateral. ये इसका जो हमने डायग्राम बना रखा है, this is the anterior view, ठीक है, आपका एंटीरियर व्यू है राइट फीमर का। तो इसमें आपको क्या दिख रहा है, आपको सिर्फ एक आगे से प्लेन सा क्या दिख रहा है, एंटीरियर सरफेस दिख रहा है, ठीक है, which is and the shaft का, एंड आपका लेटरल बॉर्डर और मीडियल बॉर्डर, ठीक है। एंड जब आप पीछे के इसका सरफेस देखते हैं, ठीक है, इस बोन का पीछे का सरफेस देखते हैं, तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई दे रही है। एक आपको स्पायरल लाइन दिख रही है, ठीक है, उसके बाद आपको ग्लूटियल ट्यूबरोसिटी दिख रही है, उसके बाद आपको यहाँ पे linea aspera with its two lips यहाँ पे दिख रहा है, जो एक्चुअली में क्या है आपका, this is the posterior border, ठीक है। अब इसको हम लोग अपने मॉडल पे देखते हैं, ठीक है।
थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं। यस, तो इसमें आपको क्या क्या दिख रहा है, this is the anterior view, ठीक है, जो आपका ये डायग्राम है, दिस इज द, ठीक है, यही है। तो इसमें हम लोग अभी किसकी बात कर रहे हैं, आपकी मिडल वन थर्ड की बात कर रहे हैं, क्लियर। तो मिडल वन थर्ड में आपको क्या दिखाई दे रहा है, आपको दिखाई दे रहा है थ्री सर्फेसेस, यहाँ पे लिखा है ना थ्री सर्फेसेस, तो कौन कौन से सर्फेसेस हैं, this is the anterior surface, क्या है इसका, एंटीरियर सरफेस है ये, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे सरफेस क्या लिखा है, मीडियल, तो हम थोड़ा अपने मीडियल ही जाते हैं, तो इस तरफ देखेंगे तो this is the medial surface, clear, this is the medial surface, this is the anterior surface, and बाहर की साइड कौन सा है, this is the lateral surface, clear. तो हमारे पास यहाँ पे थ्री सर्फेसेज हो गई एंड थ्री बॉर्डर्स भी होंगी। तो यहाँ पे बॉर्डर्स कौन कौन सी लिखी हैं आपकी, मीडियल, लेटरल, पोस्टीरियर। तो ये आपकी है medial border, this is the lateral border, and जब पीछे हम टर्न करते हैं this is the posterior border, जिसके आपके दो लिप्स दिखाई दे रहे हैं आपको, ठीक है। थोड़ा इसको जूम इन कर लेते हैं तो आपको ये दिख रहा होगा, एक बॉर्डर है, इसके दो लिप्स हैं, ठीक है, पोस्टीरियर बॉर्डर के दो लिप्स होते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, लीनिया एस्पेरा बोलते हैं। नाउ इसमें क्या लिखा है, the medial and the lateral borders are rounded and ill defined. आपका जो मीडियल बॉर्डर है एंड आपका जो लेटरल बॉर्डर है ये इतना इल डिफाइंड है, मतलब प्रॉपरली इतना शार्प एजेस वाला नहीं है। जबकि आपका जो पीछे वाला पार्ट है, दैट इज पोस्टीरियर बॉर्डर है आपका, इसमें क्या है, इसमें लिखा है but the posterior border is in the form of a broad rough ridge, ठीक है, विद द लीनिया एस्पेरा, ठीक है, it has distinct medial and lateral lips, जैसे हमने बोला आपका मीडियल और लेटरल लिप्स इसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है, आपके पोस्टीरियर बॉर्डर में, जिसको हम क्या बोलते हैं, लीनिया एस्पेरा बोलते हैं। तो ये तो बात हो गई आपकी मिडल वन थर्ड की, ठीक है। अब हमने मिडल वन थर्ड की बात कर ली, इसके बाद हम क्या देखेंगे, आपके अपर वन थर्ड की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, in the upper one third of the shaft the two lips of the linea aspera, ठीक है, it diverges to enclose an additional posterior surface. Thus, this part has four borders. कौन कौन से हैं, medial, lateral, spiral line and the lateral lip of the gluteal tuberosity, ठीक है, एंड इसके फोर सर्फेसेस होते हैं, ठीक है। अब मैं फटाफट इसमें बता देता हूँ क्या है, ठीक है। अब हम अपर वन थर्ड की बात करेंगे, इतना हिस्सा देखेंगे। इतने हिस्से में हमें क्या क्या दिखाई दे रहा है, एक तो हमें आपकी जो लीनिया एस्पेरा है, जो दो बीच में दो लाइंस दिख रही हैं आपको, दो लिप्स दिख रही हैं, ये ऊपर जाके क्या करती हैं, डाइवर्ज करती हैं, ठीक है, फैल जाती है ऐसे। तो डाइवर्ज करके ये आपकी दो लाइंस क्या फॉर्म करती हैं, एक जगह तो ये लाइन क्या बनाती है आपकी spiral line. So this is the spiral line जो हमने पिछले वीडियो में भी पढ़ी थी, जब हमने इसका अपर एंड देखा था, तो अपर एंड में हमने क्या देखा था, this is the greater tubercle and this is the lesser tubercle, and lesser tubercle के जस्ट नीचे क्या थी आपकी लीनिया, आपकी स्पाइरल लाइन थी, ठीक है। तो यही स्पाइरल लाइन यहाँ पे से कंटिन्यू हो रही है, ये वाली, ठीक है। तो एक जगह क्या है आपकी स्पाइरल लाइन है, this is the spiral line. एक जगह है ये है ग्लूटियल ट्यूबरोसिटी, क्या है इसका नाम, ग्लूटियल ट्यूबरोसिटी, इसका लेटरल लिप, ठीक है। तो ये दो बॉर्डर्स हो गए, एंड साथ ही साथ अपना जो पहले चल ही रहा था कौन सा, दिस इज द मीडियल ना, तो ये आपका medial border and this is the lateral border, ठीक है। तो इस वे में आपके चार बॉर्डर्स हो गए, एंड चार सर्फेसेस कैसे हो जाएंगे इनके बीच में, this is the posterior surface, क्योंकि हमने बोला ना ये लीनिया एस्पेरा पोस्टीरियर बॉर्डर है ना, तो पीछे की साइड ही है ना, लेकिन ये बॉर्डर ऊपर जाके डाइवर्ज हो जाता है, ठीक है। एंड ये क्या बना देता है, आपका पोस्टीरियर सरफेस बना देता है। This is the medial surface, this is the lateral surface and this is the anterior surface, ठीक है। तो आपने सरफेसेस भी चार देख लिए, anterior, medial, lateral and posterior. And आपकी जो चार बॉर्डर्स थे दैट इज द मीडियल, आपकी लेटरल, आपकी spiral line and the lateral lip of the gluteal tuberosity. Clear, बहुत ईजी था। तो आपने वन थर्ड ऊपर का देख लिया, मिडल का वन थर्ड देख लिया, अब आ जाते हैं अपने लोअर के वन थर्ड में, ठीक है। तो लोअर के वन थर्ड में यहाँ पे क्या लिखा है, जैसे आपको डायग्राम में भी दिख रहा है, ये नीचे का, अब इतना हिस्से की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। इसमें क्या लिखा है, in the lower one third of the shaft also the two lips of the linea aspera diverges as the supracondylar lines to enclose an additional popliteal surface, ठीक है। सिंपल क्या बोल रहा है कि जैसे हम इस जो आपकी लीनिया एस्पेरा है बीच में दो लिप्स दिखाई दे रही हैं, ये नीचे भी जाके डाइवर्ज हो जाती हैं and they actually form the कौन सा आपका सुप्राकॉन्डाइलर लाइंस। इनको क्या बोलेंगे अब हम लोग, सुप्राकॉन्डाइलर लाइंस। इसमें क्या है, अगेन ये एक बीच में सरफेस बना रहे हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे पोस्टीरियर सरफेस बनाया था ना, ये भी पोस्टीरियर सरफेस ही है वैसे, पर इसको हम और क्या नाम बोलते हैं, हम इसको बोलते हैं पॉप्लिटियल सरफेस। क्या बोलते हैं इस एरिया को, हम बोलते हैं पॉप्लिटियल सरफेस। एंड जब हमने आर्टरीज पढ़ी थी तो आर्टरीज में भी हमने देखा था आपकी यहाँ पे कौन सी आर्टरी थी, आपकी पॉप्लिटियल आर्टरी थी, क्लियर। तो आपकी पॉप्लिटियल सरफेस बन गया। तो इसके वजह से यहाँ पे इस वाले केस में भी हमारे पास चार बॉर्डर्स और चार सरफेसेस हो जाते हैं। चार बॉर्डर्स पहले देख लेते हैं। आपकी मीडियल, तो मीडियल तो आपकी जो चली आ रही है, दिस इज़ द मीडियल, ठीक है। एक होगा lateral, this is the lateral. एक हो गया आपका मीडियल सुप्राकॉन्डाइलर लाइन एंड आपका हो गया दूसरा, this is the lateral supracondylar line. And surfaces चार कौन सी हो गई, एक तो अपनी चली आ रही है एंटीरियर सरफेस, ठीक है, एक हो गया आपकी मीडियल सरफेस, एक हो गया आपका लेटरल सरफेस एंड एक बीच में आपका है this is a popliteal surface. Clear, बहुत ईजी था आपका। लोअर वन थर्ड भी हमने देख लिया, ठीक है, मैंने बीच में से ये कर दिया ऐसा डेंट, ठीक है, एंड ये ऊपर वाला, ठीक है। तो हमने मिडल वन थर्ड देख लिया है, अपर वन थर्ड देख लिया है एंड आपका लोअर वन थर्ड भी देख लिया है यहाँ से, क्लियर। एंड जो लास्ट पॉइंट है इसका, the medial border and the medial supracondylar line meet inferiorly to obli to obliterate the medial surface. इसका मतलब क्या हो रहा है कि आपकी जो ये मीडियल सुप्राकॉन्डाइलर लाइन है ना, ये जाके किसके साथ मिक्स हो जाती है, आपकी मीडियल सरफेस के, मतलब मीडियल बॉर्डर से। एंड इससे क्या होता है कि आपका जो मीडियल सरफेस है ये गायब हो जाता है नीचे जाके, ठीक है, यही लिखा है यहाँ पे। And same happens with the lateral border and the lateral supracondylar line, ये दोनों मर्ज हो जाते हैं एंड आपका जो मीडियल सरफेस है या लेटरल सरफेस है ये दोनों गायब हो जाते हैं। करते हैं, हमने पिछली बार यहाँ तक पढ़ी थी, that is shaft of the femur, and आज हम बात करेंगे आपकी lower end of the femur के बारे में, क्लियर। सो पहले थोड़ा पढ़ लेते हैं, फिर आपको मॉडल से दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, थोड़ा जूम इन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, the lower end of femur is widely expanded to form large condyles, ठीक है। तो जैसे ही हम नीचे आते हैं फीमर के एंड, लोअर एंड की तरफ आते हैं, तो क्या हो जाता है, आपका जो शाफ्ट होता है वो क्या करता है, डाइवर्ज कर जाता है, जैसे हमने पिछली बार देखा था। एंड वो क्या फॉर्म करता है, it forms two large condyles, एक मीडियल एंड एक लेटरल, क्लियर।
Anteriorly the two condyles are united and are in line with the front of the shaft, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊंगा, आप पहले पढ़ लेते हैं। Posteriorly they are separated by a deep gap termed as the intercondylar fossa और इंटरकॉन्डाइलर नॉच, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, जो हमने ये बोन देखी थी आपकी पिछली बार शाफ्ट तक देखी थी, ठीक है, तो हमने शाफ्ट वाला एरिया देखा था। नाउ ये शाफ्ट वाला एरिया कंटिन्यूस हो रहा है आपके anterior part of the lower end, ठीक है, जो आपके कॉन्डाइल्स हैं। तो ये कॉन्डाइल्स आपको पीछे से तो एकदम नॉर्मल दिखाई देंगे, जैसे ही हम इसका पोस्टीरियर व्यू देखेंगे, ठीक है, आगे से क्या लिखा है एंटीरियरली, यहाँ पे लिखा है ना anteriorly the two condyles are united, ठीक है, आगे मतलब एंड आगे से देखेंगे तो दोनों कॉन्डाइल्स यूनाइटेड हैं, ठीक है। और जैसे ही हम पीछे जाते हैं, ठीक है, क्या हो जाता है, they are separated by a deep gap. आपको बीच में एक डीप गैप दिख रहा है, ठीक है, जिसमें मेरी फिंगर है यहाँ पे, तो ये डीप गैप इसको हम क्या बोलते हैं, आपका इंटरकॉन्डाइलर फोसा या इंटरकॉन्डाइलर नॉच। एंड आपके दो नॉच हो जाते हैं इससे, एक होता है आपका लेटरल, क्योंकि देखो ये बोन ऐसे एंटीरियर है ना, ठीक है, ऐसे एंटीरियरली प्रेजेंट है। ये रहा इसका हेड, यस, सबसे पहले हमने इसी से पढ़ा था ना, तो ये था आपका हेड कुछ इस वे में, ये आपकी राइट फीमर है, ये ग्रेटर ट्रोकेंटर है, ठीक है, तो कुछ इस वे में है ये बोन। तो ये आपका एंटीरियर है, तो ये क्या है आपका मीडियल सरफेस है, and this is the lateral surface. Medial surface हम अब पोस्टीरियर सरफेस जाएंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, सॉरी बॉर्डर था, this is the medial border and this is the lateral border. वैसे ही हम ऐसे आएंगे तो again this is the medial border and this is the lateral border, ठीक है। तो आपके दो कॉन्डाइल्स आपको मिल जाते हैं। This is the आपका कौन सा condyle, this is the medial condyle and this is the lateral condyle, clear. तो इसमें नेक्स्ट टॉपिक क्या आ रहा है आपका, this is the articular surfaces. Articular surfaces मतलब क्या होता है, आपको जो ब्लू कलर में दिख रहा है, ठीक है, आपको यहाँ पे यहाँ पे दिख रहा है, एंड जैसे हम एंटीरियरली जाते हैं आपको यहाँ पे भी दिख रहा है, ठीक है। तो ये ब्लू कलर क्या है आपका, ये सब है आर्टिकुलर सरफेसेस। तो the two condyles are partially covered by large articular surface which is divided into patellar and आपका टीबियल पार्ट, ठीक है। आपको जो ब्लू पार्ट दिख रहा है, ये क्या बोल रहा है, ये जो ब्लू पार्ट है पूरा, इसको वापस दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। जो आपको ये वाला हिस्सा दिख रहा है, ठीक है, एंटीरियर सरफेस में आपको जो दिख रहा है बड़ा सा, ये क्या है आपका पटेलर, मतलब इसका पार्ट। एंड जैसे हम पीछे आते हैं एंड नीचे की तरफ, ठीक है, तो नीचे की तरफ एंड जो पीछे है that is posteriorly present है, ये कौन सा आपका है टीबियल सरफेस, ठीक है, वो पढ़ लेते हैं अच्छे से क्या लिखा है इसमें। ओके, तो सबसे पहले है पटेलर सरफेस। तो आपको जो पटेलर सरफेस है इसमें क्या लिखा है कि it covers the anterior surface of both condyles and extends more to the lateral condyle, ठीक है, then on the medial. क्या बोल रहा है, ये एंटीरियर सरफेस है, ठीक है। अब इस एंटीरियर सरफेस में क्या बोल रहा है, आपका जो ये ब्लू कलर का एरिया है, ठीक है, एक तो क्या है ये दोनों कॉन्डाइल्स के ऊपर है, लेकिन ज़्यादा लेटरली प्रेजेंट है, ठीक है, ये आपका लेटरल बॉर्डर है ना, तो लेटरली ज़्यादा प्रेजेंट है, ठीक है, पटेलर सरफेस। लिखा है between the two condyles the surface is grooved vertically, ठीक है, एक यहाँ पे आपको हल्का सा ग्रूव दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, अभी I think zoom नहीं कर पा रहा ये, पर आपको जो दिख रहा है ये हल्का सा ग्रूव दिख रहा है, तो यही लिखा है between the two condyles, between the two condyles the surface is grooved vertically, ठीक है, it is separated from the tibial surface by two faint grooves. And इसके नीचे से यहाँ से आपका टीबियल सरफेस स्टार्ट हो जाता है ना, तो जैसे आपका ये है, एक सेकेंड, ठीक है, हाँ, तो ये आपका क्या है, पटेलर सरफेस है ना, तो यहाँ से यहाँ पे हल्के हल्के ग्रूव्स होते हैं, ठीक है। इन ग्रूव्स के बाद क्या है आपका जो टीबियल सरफेस है वो स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे टीबिया बोन आके आर्टिकुलेट करती है। एंड जब आप देखेंगे ये आपका क्या है, नी नी जॉइंट है ना, तो नी जॉइंट में क्या होता है कि आपका यहाँ से आगे कौन सी बोन होती है, पटेला बोन होती है, ठीक है, जिसको हम नी कैप बोलते हैं। तो इसीलिए इसका क्या सरफेस है, this is the patellar surface. And यहाँ पे आपके नीचे से आपकी टीबिया बोन होती है, तो इसलिए ये क्या है आपका टीबियल सरफेस वाला एरिया आ जाएगा पूरा, क्लियर। तो वही लिखा है। नेक्स्ट हमने बात की टीबियल सरफेस, जो आपको पोस्टीरियर सरफेस में दिखाई देगा, ठीक है। It covers the inferior and posterior surface, आपका इन्फीरियर वाला पार्ट एंड आपका जो पोस्टीरियर वाला पार्ट है it is covered by the tibial surface, ठीक है, and it merges anteriorly with the patellar surface obviously, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। तो ये था आपका आर्टिकुलर सरफेसेस। नेक्स्ट है आपका इसमें कॉन्डाइल्स। तो कॉन्डाइल्स में this is a lateral condyle and this is a medial condyle. सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके लेटरल कॉन्डाइल के बारे में। तो लेटरल कॉन्डाइल के बारे में आप क्या लिखा है, the lateral condyle is flat laterally, ठीक है, क्या है, it is flat laterally, it is less prominent than the medial condyle, ठीक है, it is shorter and stronger, थोड़ा छोटा है एज कंपेयर टू द आपका मीडियल कॉन्डाइल एंड पर स्ट्रॉन्गर है, ठीक है। इट प्रेजेंट्स द फॉलोइंग, इसमें क्या क्या दिखाई देता है हमें, द प्रोमिनेंस कॉल द, आपको दिख रहा है यहाँ पे एक प्रोमिनेंस जैसा आपको दिख रहा होगा, this prominence is known as the lateral epicondyle, ठीक है। ये आपका लेटरल कॉन्डाइल है, लेकिन यहाँ पे जो प्रोमिनेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है, आपको ऐसे में दिखाई दे रहा होगा, जो सबसे ऐसा ऊपर एक रिज जैसा दिख रहा है, ठीक है, तो दिस इज द आपका लेटरल एपिकॉन्डाइल। एंड साथ ही साथ क्या बोल रहा है, the popliteal groove which lies just below the epicondyle, ये आपका एपिकॉन्डाइल है, इसके नीचे आपको एक ग्रूव दिख रहा है, ऐसे में दिखाता हूँ आपको, ठीक है। देखो ये आपका एपिकॉन्डाइल है, इसके नीचे जस्ट एक ग्रूव दिखाई दे रहा है, ठीक है, this is known as the popliteal groove. तो आपको अभी हम बता रहे हैं कि लेटरल कॉन्डाइल के एजेस में आपको क्या क्या मिल रहा है। एंड एक मस्कुलर इंप्रेशन भी होगा posterior superior to the, to the epicondyle, यानी यहाँ पे आपको एक मस्कुलर इंप्रेशन भी मिलेगा, क्लियर। तो ये तो हो गई बात आपकी लेटरल कॉन्डाइल के बारे में। बात करें आपकी मीडियल कॉन्डाइल के बारे में, तो आपका जो मीडियल कॉन्डाइल है, मतलब ये वाला पार्ट, तो इसमें क्या लिखा है, the medial condyle is convex medially, ठीक है, इट इज़ कॉन्वेक्स, ठीक है। The most prominent point on it is called the medial epicondyle. जैसे यहाँ पे लेटरल एपिकॉन्डाइल था, वैसे ही यहाँ पे क्या है, this one, this is the medial epicondyle. Posterior superior to the epicondyle, मतलब पोस्टीरियर इसके थोड़ा पीछे एंड सुपीरियर ये वाला पार्ट, तो मतलब जो ये वाला आपको दिख रहा है, ठीक है, देयर इज अ प्रोजेक्शन, आपको प्रोजेक्शन दिख रहा है ना, यहाँ मेरे ये थंब है, तो this projection is known as the adductor tubercle which is an important landmark, clear. इसमें में आपका ये मीडियल कॉन्डाइल भी कंप्लीट होता है। एंड इन दोनों के बीच में जो आपको एक ग्रूव दिख रहा है बड़ा सा, ये आपको जो फोसा दिखाई दे रहा है, आपको जो नॉच दिखाई दे रहा है, दिस ये जो एरिया है, this is known as the intercondylar fossa, clear. Intercondylar fossa में यहाँ पे क्या लिखा है, this notch separates the lower and the posterior part of the two condyles, ठीक है। ये दो कॉन्डाइल्स हैं, इन दोनों को सेपरेट किसने किया, इंटरकॉन्डाइलर फोसा ने सेपरेट किया, ठीक है। It is limited anteriorly by the patellar articular surface. देखो आगे इतना डिवाइड नहीं कर रहा है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे आपका पटेलर सरफेस है, ठीक है। And posterior by the intercondylar line which separates the notch from the popliteal surface. मतलब क्या बोल रहा है, ये आपका जो इंटरकॉन्डाइलर लाइन है ये सेपरेट किसको कर रहा है, आपके इंटरकॉन्डाइलर फोसा को आपके पॉप्लिटल सरफेस से, क्लियर। तो ये था आपका lower end of femur and इसके कुछ डायग्राम्स हैं ये, इसको भी आप ज़रूर से चेकआउट करिए। जिसमें आपको क्या दिख रहा है, this is the lateral epicondyle, this is the medial epicondyle, medial condyle, lateral condyle, this is the patella surface and this is the anterior surface of the shaft. Clear? And uh, when we come towards the posterior surface, तो यहाँ पे हमें क्या क्या दिखाई दे रहा है, एक तो आपने देखा था यहाँ पे अडक्टर ट्यूबरकल जो हमने यहाँ पे देखा था, ठीक है, which is present in the medial condyle, ठीक है। उसके बाद आपका this is the medial condyle, this is the lateral condyle, ये आपका इंटरकॉन्डाइलर फोसा, ये जो लाइन दिख रही है आपको, this is the intercondylar line. Clear? तो ये था आपका topic, that is lower end of the femur. तो ये कुछ डायग्राम मैंने बना रखा है एंड इसमें आपको जो रेड कलर में है that is the origin and आपका जो डार्क ब्लू है that is the आपका इंसर्शन पार्ट एंड ये ग्रीन भी दिख रहा है आपको कहीं पे, this is the ligament का अटैचमेंट। क्लियर? तीन चीज़ें मोटा मोटा आपके ओरिजिन, इंसर्शन एंड आपका attachments of the ligament. Clear? तो स्टार्ट करते हैं अपने एंटीरियर व्यू से। क्लियर? ये क्या है आपका, this is the anterior view of the femur bone. And मैं यहाँ पे अभी ये भी लिख दिया, एक मिस हो गया था कि कौन सा कौन सा व्यू है, ठीक है, मैं वो, वो भी लिख दिया आप यहाँ पे। तो this is the anterior view of the femur bone, ठीक है। इसमें हम लोग देखो काफ़ी सारी आपको ऐसे देख के लग रहा होगा अभी कि ये क्या है, मतलब पूरा पेज भरा हुआ है, कुछ समझ आ नहीं रहा है, ठीक है। अभी आपको देखने से कुछ समझ नहीं आएगा, जैसे जैसे हम प्रोसीड करेंगे आगे आपको काफ़ी ईजी लगता जाएगा ये, ठीक है। गारंटीड है आपको लास्ट तक याद हो जाएगा सारी मसल्स। स्टार्ट करते हैं अपने एंटीरियर व्यू से। तो एंटीरियर व्यू से क्या है, आपको हमने जो आपकी क्ले मॉडल से जो बोन बनाई थी, एक्चुअल बोन आ जाएगी तो उससे भी पढ़ा लेंगे, लेकिन अभी हमने क्ले मॉडल से एकदम जो जो मार्किंग्स होती हैं वैसे बना रखा है, तो इससे आपको आ, हमने पढ़ाया भी था, ठीक है। इसमें हम लोग क्या देख रहे हैं अभी, जो ये एंटीरियर व्यू है ये जैसे मैंने पकड़ा है अभी से, this is the anterior view, ठीक है। तो इसमें आपको क्या दिख रहा है, this is the head of the femur, ये आपको हेड दिख रहा है। यहाँ पे क्या था, एक फोविया था ना, ठीक है, फोविया था। एंड इसमें हमने उस समय भी बोला था कि यहाँ पे एक लिगामेंट का अटैचमेंट होता है, ठीक है। तो इस फोविया में जो आपका एक नॉच जैसा है, ठीक है, इसमें क्या है आपका लिगामेंटम टेरिस फिमोरिस का अटैचमेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन से लिगामेंट है आपके, इस इस पोजीशन पे आपका ligamentum teres femoris, clear. And वो जाके आपके ग्लिनॉइड कैविटी के आउटर सरफेस पे जाके अटैच हो जाता है। उसके बाद आते हैं हम लोग आपके this greater trochanter के इस वाले पार्ट पे, ठीक है, जहाँ पे मेरा भी पेंसिल है। तो यहाँ पे आपको कौन सी दिख रही है, इंसर्शन है, क्योंकि ब्लू कलर में है तो आपकी पायरीफॉर्मिस मसल का यहाँ पे इंसर्शन हो रहा है, क्लियर। उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे है किसका इंसर्शन, ग्लूटियस मिनिमस का इंसर्शन। एक बार थोड़ा जूम भी कर लेते हैं, ठीक है, यस, तो और क्लियर होता जाएगा आपको। तो यहाँ पे सबसे ऊपर क्या है, आप ऊपर देखो, अभी सिर्फ आप और जो आपके जो उसके व्यूज़ हैं, ठीक है, मीडियल व्यू, लेटरल व्यू, बाकी जितने भी पोस्टीरियर व्यू, अभी ये सब मत देखो, आप अभी सिर्फ किस पे कॉन्सेंट्रेट करो, आपका एंटीरियर व्यू है और आपने ऐसी समझो मसल आपने ड्रॉ कर रखी है, ये आउटलाइन करके आप ऐसे ड्रॉ कर लो एंड आप ऊपर से नीचे की तरफ आओ, ठीक है। एंड चार व्यू में याद करोगे तो काफ़ी इजीली याद हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या देखा, आपका हेड था, हेड पे फोविया था, वहाँ पे आपका लिगामेंट का अटैचमेंट था। उसके बाद हमने ग्रेटर ट्रोकेंटर देखा, ग्रेटर ट्रोकेंटर के आपके सबसे टॉप मोस्ट पार्ट में आपको कौन सी पायरीफॉर्मिस मसल का आपका इंसर्शन मिला। उसके बाद एक और इंसर्शन है यहाँ पे, वो किसका है, आपका ग्लूटियस मिनिमस का।
उसके बाद हमें क्या दिख रहा है, आपकी वास्टस लेटरलिस मसल का ओरिजिन है, क्योंकि रेड कलर में है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका किसका है, यहाँ पे आपका देखिएगा वास्टस लेटरलिस, ठीक है, क्योंकि देखो ये एंटीरियर व्यू है तो ये क्या होगा, this is the medial side and this is the lateral side, clear है ना। ये मीडियल साइड होगा, ये लेटरल साइड होगा, तो यहाँ पे कौन सी होगी, वास्टस लेटरलिस होगी। एंड इसके जस्ट अपोजिट में यहाँ पे मीडियल साइड में क्या होगी, आपकी वास्टस आपकी मीडियलिस होगी, क्लियर। एंड जो ये है सोआस मेजर, वो कहाँ पे है, ये आपका मार्किंग कैसा था, क्योंकि हम ये कुछ इस वे में देख रहे हैं, तो आपके इस वे में यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है ये है ये, ठीक है। एंड ये कौन सा पार्ट था आपका, लेसर ट्रोकेंटर, ग्रेटर ट्रोकेंटर एंड आपका लेसर ट्रोकेंटर, ठीक है। आपको जो लेसर ट्रोकेंटर है वो बेस्ट विजिबल कहाँ से होता है, आपके पोस्टीरियर व्यू से होता है। तो अभी तो हम लोग क्या कर रहे हैं, ओनली एंटीरियर व्यू का पढ़ रहे हैं, तो ये थोड़ा सा पार्ट जो दिख रहा है यहाँ पे, ये वाला पार्ट, तो यही आपका क्या है, this is the greater lesser tubercle, और लेसर ट्यूबरिकल के ऊपर आपको, सॉरी ट्यूबरिकल बोल रहा हूँ, ट्रोकेंटर, ठीक है। आपका जो लेसर ट्रोकेंटर है इसके ऊपर आपको कौन सी मसल का इंसर्शन दिख रहा है, आपकी सोआस मेजर का, क्लियर हो गई बात। तो अब तक हमने तीन इंसर्शन देख ली और दो ओरिजिन देख लिए, वास्टस लेटरलिस और वास्टस मीडियालिस। एंड जो बीच में बड़ा सा चंक है जो हम नीचे तक जा रहे हैं, नीचे तक जा रहे हैं, तो वो कौन सा है आपका, वास्टस इंटरमीडियस। आपका यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगी, वास्टस इंटरमीडियस, क्लियर। तो अब तक हमने चार कितनी मसल्स देख ली, देखो ऊपर से एक दो तीन चार पाँच छः मसल्स देख ली, क्लियर। ऊपर एक लिगामेंट थी। जैसे हम लोग यहाँ तक आते हैं आपके शाफ्ट के जस्ट एंडिंग पोर्शन में आते हैं, तो आपके दो छोटे छोटे आपको यहाँ पे दो ओरिजिन दिख रहे हैं मसल्स के, दैट इज द आपकी आर्टिकुलरिस जेन्यू मसल, ठीक है। तो ये हो गई आर्टिकुलरिस जेन्यू मसल। एंड थोड़ा और नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पे क्या था, अगर आपको याद हो हमने यहाँ पे क्या देखा था, यहाँ पे आपका एक ट्यूबरिकल था, तो उस पर कौन सा ट्यूबरिकल है, यहाँ पे आपका कौन सी मसल का इंसर्शन हो रहा है, आपकी अडक्टर मैग्नस मसल का इंसर्शन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है आपका अडक्टर मैग्नस मसल का इंसर्शन हो रहा है। एंड यहाँ पे आपको जो डॉटेड लाइन्स दिखाई दे रही है ये क्या है, आपकी जो कैप्सुलर लिगामेंट्स होती हैं, क्योंकि इसके बाद क्या है आपकी दो कॉन्डाइल्स हैं, anterior view of the condyles, इसके आगे आपका टीबी आ जाएगी एंड यहाँ पे पटेला बोन भी होगी। तो यहाँ पे नी जॉइंट बन रहा है, तो नी जॉइंट के लिए आपकी कैप्सूल्स भी होती हैं, मतलब जो लिगामेंट जो कैप्सूल फॉर्म करती हैं, तो उनका ही यहाँ पे आपकी अटैचमेंट्स होती हैं कैप्सुलर लिगामेंट्स की, यहाँ पे और यहाँ पे ऐसे, क्लियर। तो अब तक हमने आपको ऊपर से क्या क्या दिखा दिया, आपकी पायरिफॉर्मिस दिखा दी, फिर ग्लूटियस आपकी यहाँ पे कहाँ पे मिनिमस, उसके बाद आपकी लेटरलिस, आपकी मीडियलिस, और जो बीच में है दैट इज इंटरमीडियस, ठीक है। एंड आपकी सोआस मेजर आपकी लेसर ट्रोकेंटर पे है, ठीक है। तो ये आपको याद हो गई एंटीरियर व्यू की मसल्स, क्लियर। अब इस जो बोन है, हम इस बोन को थोड़ा सा हम रोटेट करेंगे क्लॉकवाइज, ठीक है। तो थोड़ा हमने इसको कुछ इस वे में रख दिया, ठीक है, इस वे में रख दिया। अभी हमारी बोन क्ले की है तो ये बेचारी टूटने लग गई है, ठीक है, तो इसलिए कोई बात नहीं, जब रियल बोन आएगी हम उससे भी अच्छे से पढ़ा लेंगे। अभी आप इसे समझ लो, ठीक है। अब हमने क्या किया, पहले ऐसी थी बोन, अब हमने इसको ट्विस्ट करके थोड़ा क्लॉकवाइज रोटेट किया है ताकि आपको मीडियल व्यू दिख सके। इस मीडियल व्यू में अगेन आपको फोविया दिख रहा है, यहाँ पे आपका वापस वही लिगामेंटम टेरिस फिमोरिस लिगामेंट का अटैचमेंट होता है यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। एक तो आपका ये क्या है, this is the lesser trochanter. तो लेसर ट्रोकेंटर पे हमने भी क्या बात किया था, आपकी सोआस मेजर, तो यहाँ पे भी मैंने वापस वही लिखा है, that is the psoas major यहाँ पे लिखा है, ठीक है। अभी सिर्फ इन, किसी और पे फोकस मत करो, ठीक है, जहाँ पे जो डायग्राम है उसी पे फोकस करो, ठीक है। तो ये हमने देखा लेसर ट्रोकेंटर पे सोआस मेजर। उसके बाद आपका जो ग्रेटर ट्रोकेंटर है, ये ग्रेटर ट्रोकेंटर का इनर सरफेस है ये वाला जो ये दिख रहा है ऐसे, क्योंकि हमने बोन को ऐसा रखा है ना, तो यहाँ पे अब बहुत सारी छोटी छोटी मसल्स हैं, ठीक है। सबसे ऊपर आपको जो दिख रही है dot, that is the gemellus superior, तो कुछ यहाँ पे होगी वो, यहाँ पे, ठीक है, क्या है यहाँ पे गैमुलस सुपीरियर, उसके नीचे है आपका ऑब्ट्यूरेटर इंटरनस, तो यहाँ पे है ऑब्ट्यूरेटर इंटरनस। एंड जो थर्ड डॉट है that is the gemellus inferior, मतलब गैमुलस सुपीरियर और गैमुलस इंफीरियर, और उनके बीच में क्या है ऑब्ट्यूरेटर इंटरनस, ठीक है। तो ये हमें याद हो गई कि तीन डॉट्स हैं यहाँ पे, ऊपर नीचे आपका गैमुलस सुपीरियर और इंफीरियर, और बीच में आपका ऑब्ट्यूरेटर इंटरनस, एंड साइड में एक और है यहाँ पे, जस्ट यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है, ये कौन सी है आपकी ऑब्ट्यूरेटर एक्सटर्नस, ठीक है। तो ये चार मसल्स हमने यहाँ पे देख ली। इसके बाद क्या है आपकी, आपकी वास्टस लेटरलिस, हमने अभी बात की थी ना वास्टस लेटरलिस की, तो यहाँ पे जो दिखी थी आपको इस तरफ थी, तो वो इस वे में भी थोड़ी सी दिख रही है, यहाँ पे हल्की सी दिख रही है, तो वास्टस लेटरलिस जो यहाँ पे थी एंड मीडियालिस भी दिख गई, और इन दोनों के बीच में क्या थी आपकी इंटरमीडियस थी, तो आपकी इंटरमीडियस भी यहाँ पे आ गई। तो आपको मीडियल व्यू में भी कुछ ये सारी मसल्स दिख रही हैं, क्लियर। तो अब तक हम एंटीरियर व्यू और मीडियल व्यू देख चुके हैं, ठीक है। बार बार आप ऐसे देखेंगे कि ठीक है मैंने इस व्यू में क्या क्या देखा था, देख लिया, उसके बाद आपकी मीडियल व्यू में हमने क्या क्या देखना था, देख लिया, ठीक है। आपके ट्रोकेंटर में कौन कौन सी थी और यहाँ पे कौन कौन सी थी, क्लियर। अब बात करते हैं आपकी थोड़ी और, हमने इसको मोड़ दिया तो ये क्या बन गया आपका पोस्टीरियर व्यू बन गया, क्लियर। अब पोस्टीरियर व्यू के लिए क्या करेंगे, अब हम इसको ऐसा कर लेंगे, इस तरफ के लिए आ जाएंगे, ठीक है। हमारी बोन है जो थोड़ी बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो गई है, ठीक है, तो इसको ऐसे नीचे लिटा के करेंगे ऐसे। अब इसमें क्या हो रहा है देखो, हम जब पोस्टीरियर व्यू देखते हैं तो पोस्टीरियर व्यू में हमें क्या क्या दिख रहा है आपकी ग्लूटियस मीडियस, तो आपके इस वाले पार्ट में, ठीक है, क्या है आपकी ग्लूटियस मीडियस। और हमने जो पिछला पार्ट पढ़ा था इसके जो हम एंटीरियर व्यू देख रहे थे, तो एंटीरियर व्यू में हमने क्या देखा था, ग्लूटियस मिनिमस देखा था, ठीक है। अब हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे ग्लूटियस मीडियस, क्लियर। अभी आप क्या करो देखो, आपने ये दो अभी साइड्स पढ़ ली ना इसकी, एंटीरियर और मीडियल, अब इसको दिमाग में रखो थोड़ी देर के लिए, सिर्फ इसी को देखते रहो थोड़ी देर के लिए, एक बार ये दिमाग में बैठ जाए उसके बाद आप आना इस वाले पार्ट में, ठीक है। नहीं तो आप क्या करो सब कुछ एकदम मिक्स कर दोगे, ठीक है, ऐसे मिक्स मत करना। हम आप पोस्टीरियर व्यू में क्या बात कर रहे हैं आपकी ग्लूटियस मीडियस के बारे में, एंड कुछ इस वाले पोर्शन में जहाँ पे आपका ट्यूबरिकल था, ठीक है, तो वो क्या है आपका क्वाड्रेटस फिमोरिस मसल का इंसर्शन हो रहा है, क्लियर। तो यहाँ पे हमने दो इंसर्शन देख लिए, एंड जो तीसरा है यहाँ पे, ये क्या है आपका लेसर ट्रोकेंटर। लेसर ट्रोकेंटर में हमने स्टार्टिंग से देख रहे हैं कौन सी है आपकी, ये देखो ये एरो जा रहा है नीचे को, और कौन सी है सोआस मेजर, जो हमने यहाँ पे भी देखी, और हमने जब हम एंटीरियर व्यू देख रहे थे हमें थोड़ा सा उसकी झलक यहाँ पे भी दिखाई दे रही थी, ठीक है। तो ये हो गया आपके तीन ऊपर के। थोड़ा और नीचे आते हैं, तो नीचे आने में क्या देखते हैं हम लोग, आपकी ग्लूटियस मैक्सिमस आपका यहाँ पे इंसर्शन हो रहा है। एंड यहाँ पे देखो एक पैच भी जैसा बना रखा है मैंने, तो मैं जूम इन करूँ आपको दिखेगा। देखो एक हमने बनाया था उस समय जब हम पढ़ रहे थे, ये क्या था आपका, this is the gluteal tuberosity, है ना। तो ग्लूटियल ट्यूबरोसिटी पे कौन सी मसल का इंसर्शन हो रहा है आपकी ग्लूटियस मैक्सिमस, ठीक है। देखो अब हमने क्योंकि ये बोन्स अभी पढ़ी थी तो आपको मार्किंग्स भी याद होंगी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आपको मार्किंग ये याद करने में भी बहुत डिफिकल्टी होगी, इसलिए पहले आप वो भी देख लो वीडियो, ठीक है, जिसमें आपको सारे मार्किंग्स अच्छे से याद हो जाएँ, क्लियर।
उसके बाद ग्लूटियस मैक्सिमस हो गया है। एंड ये दो छोटी छोटी मसल्स और इंसर्शन वाली कौन कौन सी हैं जो हमने पिछली अभी देखी थी आपकी, एक तो हो गई इलियाकस जो हमने यहाँ पे भी देखी थी इलियाकस, ठीक है, सोआस मेजर और इलियाकस, ठीक है। एंड आपकी दूसरी वाली है that is आपकी पेक्टिनियस मसल, ठीक है। तो एक तो हो गई आपकी इलियाकस जो हमने पहले भी देखी, एंड दूसरी है आपकी पेक्टिनियस मसल, ठीक है। उसके बाद हमने ये बहुत पतली पतली लाइंस बना रखी हैं, क्योंकि देखो इतना छोटा सा एरिया है लेकिन इसमें कितनी सारी मसल्स का ओरिजिन इंसर्शन ओरिजिन इंसर्शन ऐसा हो रहा है। तो क्या क्या है ये, सबसे आपका जो एकदम एज पे है ये रेड लाइन, ठीक है, ये वाली रेड लाइन, तो हमने इसको क्या लिखा है, अब मैं थोड़ा इसको हटा देता हूँ क्योंकि सेम ही है दोनों, ठीक है। तो ये आपकी दिख रही है, हमने अभी भी पढ़ा था, that is आपकी वास्टस मीडियालिस जो हमने यहाँ पे देखी थी। एंड हमने जो एंटीरियर व्यू था वहाँ पे भी हमें थोड़ा सा दिखाई दिया था, तो ये थोड़ा सा ऐसे दिखाई दे कि ये कहाँ चला गया, ये पीछे चला गया, यहाँ से पीछे चला गया, कहाँ गया, इधर आ गया। देखो ये पूरा यहाँ तक नीचे तक जा रहा है आपका। तो ये क्या है, सबसे फ्रंट में। तो आपको कैसे याद रखना है, जब आप पोस्टीरियर व्यू के आप मसल अटैचमेंट्स देखेंगे तो सबसे पहले आपके लेफ्ट साइड में क्या आएगा, आपकी वास्टस मीडियालिस। उसके बाद ब्लू कलर है मतलब इंसर्शन हो रहा है, तो that is the insertion of adductor longus. क्या है, अडक्टर लॉन्गस। उसके बाद एक और ब्लू लाइन है, थोड़ा ऊपर की तरफ है, ठीक है, अपर वन थर्ड है, तो ये क्या है आपका, this is the adductor brevis. छोटी सी दिख रही है ना आपको ये ब्लू लाइन, छोटी सी है as compare to this one, ये काफ़ी लंबी है देखो, तो इसका नाम क्या है, अडक्टर लॉन्गस है। ये थोड़ी छोटी सी है तो इसका नाम क्या है, अडक्टर ब्रेविस। उसके बाद क्या दिख रहा है हमें, एक और ब्लू लाइन दिख रहा है, मतलब एक और इंसर्शन हो रहा है, एंड वो क्या है, वो भी अडक्टर ही है, that is adductor Magnus. तो यहाँ पे हमें तीन मसल्स दिख रही हैं अडक्टर के, सबसे आगे है लॉन्गस, उसके बाद है छोटी सी ऊपर की अडक्टर ब्रेविस, एंड उसके बाद एक बीच की that is adductor magnus. Clear. तो तीन ब्लू लाइन हो गई, पहले एक रेड लाइन, फिर तीन ब्लू लाइन, उसके बाद वापस से तीन आपको रेड दिख रहे हैं। तो एक जो पतला सा रेड आपको बीच में दिख रहा है, this is, आप ऐसे याद रखें, क्योंकि देखो डायग्राम भी आप ऐसे बनाओगे ना तो आपको और नाम भी ऐसे याद हो जाएगा, क्योंकि मैंने बहुत पतला बनाया है, छोटा सा बनाया है, तो उसका नाम भी हम ऐसे याद करेंगे कि यहाँ पे कौन सी मसल का ओरिजिन हो रहा है, short head of bicep femoris. किसका, short head of bicep femoris का यहाँ पे ओरिजिन हो रहा है। उसके बाद एक और रेड रेड लाइन है, ठीक है, this is आपका वास्टस लेटरलिस। क्या है, वास्टस लेटरलिस। एंड फाइनली आपको जो ब्रॉड सी दिख रही है, ये हम काफ़ी टाइम से पढ़ रहे हैं, that is the vastus intermedius, जो आपको स्टार्टिंग से हम दिखा रहे हैं, ये बड़ी वाली यहाँ पे भी दिखी, एंड यहाँ पे भी इसका थोड़ा सा पार्ट दिख गया हमें, that is आपका वास्टस कौन सी इंटर, यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है देखो मैंने, वास्टस इंटरमीडियस, ठीक है। थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं तो ये लाइन्स I hope आपको समझ आ गई होंगी क्या लाइन्स है ये। एक रेड ऐसे याद रखना, एक रेड, तीन ब्लू एंड फिर वापस तीन रेड, इस वे में आपको ना याद हो भी जाएंगे। एंड क्योंकि देखो हमने इसकी जब एनाटॉमी पढ़ रहे थे शाफ्ट की, तो आपको उसमें भी याद हो ही गया होगा ऑफकोर्स कि भाई इसमें आपकी पोस्टीरियर बॉर्डर होता है एंड उसके दो लिप्स होते हैं, हमने पढ़ी थी ना लीनिया एस्पेरा, उसके दो लिप्स फिर ऐसे नीचे को डाइवर्ज हो जाते हैं, यहाँ पे पॉप्लिटियल सरफेस बनाते हैं, सब कुछ याद होगा आपको I hope, ठीक है। उसके बाद हम क्या देखते हैं, यहाँ पे आपको चार डॉट्स दिख रहे हैं, ऐसे याद करो, ठीक है, चार डॉट्स दिख रहे हैं, क्योंकि आपको ऐसे अब याद करोगे ना कि ये मसल यहाँ पे थी, ये मसल यहाँ पे थी, तो ऐसे थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। सिंबल से याद रखो कि यहाँ पे कलर्स एंड सिंबल्स, ठीक है, एक blue and three red dots हैं यहाँ पे। एक ब्लू हम ऑलरेडी पहले देख चुके हैं आपके जो ट्यूबरकल की प्रेजेंट थी, that is the आपकी अडक्टर मैग्नस, तो वही आपको यहाँ पे दिख रही है उसका छोटा सा पार्ट। एक आपको ये दिख रही है रेड, ठीक है, दिस इज द आपकी जो गैस्ट्रोनीमियस मसल है उसका जो मीडियल हेड होता है उसका यहाँ पे ओरिजिन हो रहा है। This one, this is the plantaris muscle का ओरिजिन, एंड वापस आपकी जो गैस्ट्रोनीमियस मसल है उसका लेटरल हेड है, जो मीडियल हेड का इस तरफ हो गया एंड लेटरल हेड का ओरिजिन यहाँ से हो रहा है, क्लियर। एंड उसके बाद दो छोटे ग्रीन स्पॉट्स हैं, ग्रीन स्पॉट्स मतलब लिगामेंट्स, तो यहाँ पे आपकी पोस्टीरियर क्रूशिएट लिगामेंट एंड यहाँ पे एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट का आपका अटैचमेंट हो रहा है, ठीक है। तो ये था आपका पोस्टीरियर व्यू, ठीक है, सबसे ज़्यादा आपको पोस्टीरियर व्यू में दिखाई देंगे मसल्स, ठीक है। एंड फाइनली आ जाते हैं आपके लेटरल व्यू में, ठीक है, आपके लेटरल व्यू में। तो लेटरल व्यू कैसा व्यू है, इस वाला व्यू है, ठीक है। अभी तक हम पोस्टीरियर व्यू पढ़ रहे थे ना, अब हमने इसको बोल को और वापस ट्विस्ट कर दिया है आपके किसमें, क्लॉकवाइज, तो आपको कुछ इस वे में आप दिखाई दे रहा है ये मसल, मतलब बोन। इसमें आपके दो दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे और एक यहाँ पे। एक है आपका ग्लूटियस मीडियस जो हमने यहाँ पे भी देखा था, उस समय यहाँ पे दिख रहा था हमें ये, अब यहाँ पे एकदम स्ट्रेट दिखाई दे रहा है, तो ग्लूटियस मीडियस हो गया। And second one is the आपका ग्लूटियस मिनिमस यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि जब हम एंटीरियर व्यू पढ़ रहे थे तो हमें थोड़ा इस तरफ दिख रहा था ना ग्लूटियस मिनिमस, तो वो ऐसा ही होता है, ये यहाँ पे हमने ग्लूटियस मिनिमस पढ़ा था, ठीक है। उसके बाद एक हमें दिख रही है वास्टस लेटरलिस जो हमने स्टार्टिंग में भी देखी थी, ठीक है। ये देखो वास्टस लेटरलिस देखी थी, फिर हमें यहाँ पे थोड़ा सा दिखा था, उसके बाद वो क्योंकि पोस्टीरियर व्यू जा रहा था तो हमें वो दिख गया पूरा, एंड फिर यहाँ पे हमें दिख रहा है कौन सी आपकी वास्टस लेटरलिस, एंड ये वास्टस इंटरमीडियस हमें चारों व्यूज़ में दिख रही थी, ठीक है। हमें डायग्राम में चारों व्यू में हमें कौन सी दिख रही थी, वास्टस इंटरमीडियस दिख रही थी। उसके बाद एक और, अ, इंसर्शन है that is the gluteus maximus, जो कि है आपके कहाँ पे प्रेजेंट, आपकी ग्लूटियल ट्यूबरोसिटी पे, ठीक है। सो ये था आपका टोटल, अ, हम बोल सकते हैं आपकी पूरी जो मसल अटैचमेंट्स हैं आपकी फीमर बोन पे, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी। कोई भी डाउट है अब तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। वैसे तो, अ, एक दो बार आपको देखनी पड़ेगी, थोड़ी समझना पड़ेगा। आपके पास बोन है तो और बेटर है, आप बोन पे इसे देखो, उस इस व्यू में देखो तो और अच्छे से समझ आ जाएगा आपको वैसे। लेकिन एग्जाम में आप ऐसा बना सकते हैं, ठीक है। और इस वे में आप याद करेंगे कि पहले एंटीरियर व्यू का सारा याद कर लो, क्योंकि देखो मसल्स रिपीट हो रही है, ठीक है। क्योंकि वो ऑफकोर्स ऐसा तो नहीं है ना कि इस व्यू में देखेंगे तो भाई वो मसल दिखेगी नहीं, ऐसा नहीं है, हमें दिखेगी। तो मसल्स यहाँ पे रिपीट हो रही हैं, इसलिए हमें अलग से लग रहा है कि बहुत सारी मसल्स हैं, लेकिन ज़्यादा मसल्स नहीं है, वो बस रिपीट होती जा रही है अलग अलग व्यू से, ठीक है। तो आपको तरीका सेम है कि एक पहले साइड पकड़ो, एक साइड को अच्छे से याद कर लो आप, ठीक है। सेकंड व्यू में आओ, अच्छे से याद कर लो, और ऐसे हमेशा याद रखो कि हम लोग बोन को क्लॉकवाइज रोटेट कर रहे हैं, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। तो आपको और समझ आएगा, ठीक है। ये मसल हमने अभी यहाँ पे देखी तो अभी यहाँ पे भी थोड़ी सी दिख रही होगी, ऐसे याद करो, ठीक है। तो बस इतना ही था यार। आ, मैं ट्राई किया कि जितना भी हो सके क्ले मॉडल से समझाऊँ आपको, नोट से समझाऊँ। अगर आपको मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड subscribe ज़रूर से कर लेना चैनल को, ठीक है। एंड ये सारे नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी तो हाँ, एक और चीज़ है, जो मैंने अभी ये सब पढ़ाया ये हम थ्री डी ऐप के थ्रू भी पढ़ाते हैं, तो अगर आपको वो भी एक्सेस करने हैं, थोड़ा बेटर अंडरस्टैंडिंग लेनी हो, तो आप हमारी मेंबरशिप को ले सकते हैं, जो कि है सिर्फ twenty nine rupees per month की। तो नीचे जो ज्वाइन बटन है आपसे ज्वाइन करके हमारे मेंबरशिप ले सकते हैं, और जो हमारी जो थ्री डी वीडियोज़ हैं उसमें आप वो भी देख सकते हैं, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड subscribe कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.